सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना।
हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम LCZ NS nasal spray के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे कि इस नेजल नेजल स्प्रे के फायदे आपको क्या-क्या देखने को मिलते हैं और ये नेजल स्प्रे बड़े या बच्चे किन के नोज़ में हम डाल सकते हैं अगर नोज़ में कंजेक्शन की समस्या होती है। तो दोस्तों, उसके लिए आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हैं, दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना गवाते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि स्क्रीन पे आपको एक कागज़ का कॉटन बॉक्स दिख रहा होगा जो कि LCZ NS nasal spray है, जो कि कंपोजिशन पे नज़र डालें तो इसमें आपको एक्टिव साल्ट देखने को मिलते हैं। सोडियम क्लोराइड इसमें जीरो दशमलव छः पाँच परसेंट डाला गया है और ये आपको 20 एम एल के पैक में मिल जाता है, जिसे बनाती है दोस्तों, इसे बनाती है रे प्रॉस कंपनी, रा प्रॉस कंपनी, जो कि काफ़ी अच्छी और बड़ी कंपनी है। और दोस्तों, इसकी कीमत की बात करें तो ये आपको 40 से 45 रुपए में 20 एम एल का ड्रॉप मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके जल्दी से फ़ायदे के बारे में। तो दोस्तों, अक्सर अभी देखा जाए तो ठंडियों का मौसम स्टार्ट हो गया है और बच्चे हों या बड़े, जिनको अगर भयंकर सर्दी जुकाम पकड़ लेता है तो उनके नाक जो हैं जाम हो जाते हैं, नाक से अच्छी तरह से सांसें नहीं ली जा पाती और उलझन मालूम देता है, किसी काम करने में मन नहीं लगता। तो दोस्तों, उन्हीं कंडीशन में इस LCZ NS nasal spray का इस्तेमाल किया जाता है। ये अगर आपका नाक के कितना भी जाम हो, ये खोलने में काफ़ी एक्सपर्ट है और कुछ मिनटों में नाक के कंजेक्शन को दूर कर देता है। दोस्तों, ये नेजल स्प्रे जो है बच्चे हों बड़े हों सभी में अप्लाई किया जाता है, लेकिन दोस्तों सलाइन नेजल स्प्रे है इसलिए ज़्यादातर डॉक्टर इसे बच्चों में ही इस्तेमाल कराते हैं। इसका एक और नेजल स्प्रे आता है जैसे कि नोजोकाइंड पी करके, जो कि एडल्ट यानी कि बड़े लोगों में उसका इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन सलाइन नेजल स्प्रे बच्चों में सेफ होता है। यहाँ तक कि हम नवजात बच्चों से लेकर उससे ऊपर चार साल, पाँच साल के बच्चों में डाल सकते हैं। और ये कितने जल्दी काम करता है, इस पे बात कर लेते हैं। जब आप इस स्प्रे को डालते हैं तो ये मात्र 15 से 20 सेकेंड में ही अपना काम चालू कर देता है। नाक को पहले ढीला करता है, उसके बाद जो है नाक में कंजेक्शन की समस्या को ठीक कर देता है। दोस्तों, इसके अंदर आपको कुछ इस तरह के व्हाइट कलर के बॉटल पैक में ये नेज़ल स्प्रे आता है। दोस्तों, अभी देखा जाए तो जो सर्दी जुकाम होता है या खांसी होता है तो ठंड अभी हल्की पड़ रही है, लेकिन ज़्यादातर समस्या सर्दी की इसी वक्त देखी जाती है। यानी कि थोड़ा सा भी सर्दी में नाक जाम हो जाता है। जब हम रात को सोते हैं तो हमारा नाक बंद हो जाता है, जिसकी वजह से हमें काफ़ी अपनाहट होती है और हम काफ़ी परेशान हो जाते हैं। उन कंडीशन में हम कोई विक्स वगैरह लगा लेते हैं, लेकिन वो भी उतना कारगर नहीं होता कि नाक को लंबे समय तक खोले रहे। तो उन कंडीशन में ये L C Z N S nasal spray एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। आप इसे घर में ज़रूर रखें। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं या फिर बड़े लोग जो आ, सर्दी जुकाम से परेशान हैं, नाक जाम हो जाता है। दोस्तों, इसे यूज़ कैसे करना है? बच्चों में इसे हम तीन बूंद दिन भर में तीन मरतबा डाल सकते हैं और बड़े लोग इसे पाँच बूंद से छः बूंद या चार बूंद या पाँच बूंद दिन भर में तीन से चार बार डाल सकते हैं। इसे सिंपली इसे खोलना है, खोलने के बाद इस बॉटल को प्रेस करना है और ये स्प्रे की तरह, फुव्वारे की तरह नाक के अंदर चला जाता है पूरा और नाक को कुछ ही सेकंडों में खोल देता है। साइड इफेक्ट की बात करें तो दोस्तों, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ये बिल्कुल सेफ और सुरक्षित नेजल स्प्रे है जो कि ज़्यादा डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। तो बस दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हैं, दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे Medical Dost चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।